YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
खबर सोनीपत से है, जहां पर कुंडली इंडस्ट्रियल एरिया में स्थित एक फैक्ट्री में आज सुबह अचानक आग लग गई। आग लगने के कारणों का अभी तक पता नहीं चल पाया है, लेकिन आग इतनी भयानक थी कि फैक्ट्री के अंदर रखा लाखों का सामान जलकर खाक हो गया। तो वहीं सोनीपत और दिल्ली नरेला से दमकल की करीब 12 गाड़ियां आग पर काबू पाने का प्रयास कर रही हैं, लेकिन आग पर काबू नहीं पाया गया है। इस पूरी आगजनी के बाद मौके पर मुआयना करने के लिए सोनीपत एसडीएम प्रशांत कुमार भी पहुंचे। उन्होंने बताया कि फैक्ट्री में आग किन कारणों से लगी है और फैक्ट्री में अनुमानित कितना नुकसान हुआ है वो आग बुझने के बाद ही पता चल पाएगा। फिलहाल आग पर काबू पाने के प्रयास जारी हैं और पास की फैक्ट्रियों में आग न लगे इसके लिए समाधान कर लिया गया है। तो सोनीपत के कुंडली का ये पूरा मामला है जहां पर फैक्ट्री में आग लगी है। तस्वीरें आप देख रहे हैं, इन तस्वीरों से आप अपने आप में अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी भयानक ये आग रही। हालांकि आग किन कारणों से लगी इसका खुलासा अब तक नहीं हो पाया है, इसकी जानकारी अब तक नहीं मिली है। लेकिन सोनीपत के कुंडली का ये मामला है जहां पर आग का तांडव जो है वो देखने को मिला है। ऐसे में इस आग पर काबू पाने के लिए दमकल की करीब 12 गाड़ियां मौके पर मौजूद हैं जो आग बुझाने का प्रयास कर रही हैं। अभी तक भी इस आग पर पूरी तरह से नियंत्रण नहीं पाया गया है। सोनीपत के अलावा नरेला, दिल्ली के नरेला से भी दमकल की गाड़ियों को मंगाया गया है ताकि आग पर जैसे तैसे काबू पाया जाए। हालांकि आग लगने से असल नुकसान कितना हुआ है इसका आकलन होना भी बाकी है, लेकिन लाखों का नुकसान बताया जा रहा है कि इस आग के लगने से हुआ है। तो ये तस्वीरें आप देख रहे हैं किस तरह से कितनी भयावह आग रही और इन तस्वीरों से ही अपने आप में अंदाजा लगाया जा सकता है कि कितनी भयंकर आग रही। इसके साथ ही इस आग पर सुबह, ये आग लगी थी और साथ ही अभी तक इस आग पर काबू नहीं पाया जा सका है। इस आग पर काबू पाने के लिए दमकल की करीब 12 गाड़ियां मौके पर मौजूद है। हरियाणा के अलावा दिल्ली से भी गाड़ियों को मंगाया गया है, दमकल की गाड़ियों को, लेकिन आग पर अब तक काबू पर नहीं पाया गया है। ज्यादा जानकारी लेंगे कुलदीप, हमारे संवाददाता सोनीपत से फोन लाइन पर हैं। कुलदीप, अभी के क्या कुछ हालात हैं, क्या आग पर काबू पाया गया अब तक?
नहीं जी, अभी तक आग पे काबू नहीं पाया गया है। करीबन आग बुझाने के लिए एक दर्जन गाड़ियां लगी हुई हैं।
जी चलिए, बहुत शुक्रिया कुलदीप तमाम जानकारी के लिए। तो अभी तक भी आग पर काबू नहीं पाया जा सका है, 12 गाड़ियां मौके पर हैं और ऐसे में फैक्ट्री में जो आग लगी थी उस पर काबू पाने की कोशिशें लगातार जारी हैं।